हेलो स्टूडेंट्स, अपना लेक्चर चल रहा था फाइटो हार्मोन। लास्ट लेक्चर में अपने किया था फाइटो हार्मोन का क्लासिफिकेशन और सभी फाइटो हार्मोन्स के प्रीकर्सर। आज अपने स्टार्ट करते हैं पहला फाइटो हार्मोन ऑक्सिन। तो सबसे पहले अपने इसकी टर्म के बारे में ही देखते हैं कि जो ऑक्सिन शब्द है या ऑक्सिन टर्म है, ये किस लैंग्वेज का वर्ड है। तो जो ऑक्सिन शब्द है वो ग्रीक भाषा का शब्द है जो ऑक्सिन से लिया गया है। इस ऑक्सिन का मतलब होता है टू ग्रो। कि जो ऑक्सिन है वो ग्रीक भाषा का शब्द है और ऑक्सिन से लिया गया है। ऑक्सिन का मतलब होता है टू ग्रो। नेक्स्ट पॉइंट अपने देखते हैं कि कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि उस हार्मोन का नाम बताओ जिसकी डिस्कवरी सबसे पहले हुई थी। तो वो हार्मोन कौन सा है? ऑक्सिन। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि सबसे पहले खोजा गया हार्मोन कौन सा था? ऑक्सिन। तो आज अपने ऑक्सिन की डिस्कवरी के बारे में ही डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, ऑक्सिन की डिस्कवरी के अंदर कई सारे साइंटिस्ट आते हैं। तो सबसे जो पहला साइंटिस्ट आता है वो है चार्ल्स डार्विन। चार्ल्स डार्विन जो कैनरी ग्रास का एक प्लांट था उस पर एक्सपेरिमेंट कर रहा था। इस एक्सपेरिमेंट में जो रिजल्ट आए वो आगे चलकर ऑक्सिन की डिस्कवरी में हेल्पफुल साबित हुए। तो चार्ल्स डार्विन क्या कर रहा था कि चार्ल्स डार्विन ने एक कैनरी ग्रास का प्लांट लिया और उसको वो एक साइड से लाइट दे रहा था। ठीक है, ये एक प्लांट है कैनरी ग्रास का और इसे वो एक ही साइड से सिर्फ सिर्फ एक ही साइड से वो इसे लाइट प्रोवाइड कर रहा था। तो इससे उसने क्या देखा कि जो कैनरी ग्रास का जो टिप वाला पार्ट होता है जिसे अपने कॉलियोपिटाइल कहते हैं, वो टिप वाला पार्ट लाइट की ओर क्या हो जाता है, मूव हो जाता है। ठीक है, पहले कॉलियोप्टाइल सीधी थी, जब उसे एक साइड से लाइट दी तो जो कॉलियोप्टाइल है वो लाइट की ओर क्या होगी, मूव कर गई। तो उसने देखा कि ये ऐसा क्यों होता है। फिर उसने अपने दूसरे एक्सपेरिमेंट के अंदर जो कैनरी ग्रास का प्लांट था उसके टिप वाले पार्ट को काट कर अलग कर दिया। ये नीचे वाला पार्ट है और ये उसका टिप वाला पार्ट। सेकंड एक्सपेरिमेंट में उसने जो टिप वाला पार्ट था उसे काट कर अलग कर दिया और फिर उसने नीचे वाले पार्ट को, जो उसका नीचे वाला पार्ट था उस नीचे वाले पार्ट को उसने एक साइड से लाइट प्रोवाइड की। तो जो रिज़ल्ट सामने आया उस रिज़ल्ट में क्या आया कि जो नीचे वाला पार्ट था वो लाइट की ओर मूव नहीं करता। मतलब उसने दो एक्सपेरिमेंट किए। पहले एक्सपेरिमेंट में उसने क्या किया कि कैनरी ग्रास का प्लांट लिया, उसे एक साइड से लाइट प्रोवाइड की, तो उसने क्या देखा कि जो उसका टिप वाला पार्ट होता है वो लाइट की ओर, इस साइड से लाइट आ रही थी, वो लाइट की ओर क्या हो जाता है, मूव कर जाता है। दूसरे एक्सपेरिमेंट में उसने क्या किया कि जो कैनरी ग्रास का प्लांट था उसकी टिप को उसने काट कर क्या कर दिया, अलग कर दिया और नीचे वाले पार्ट को, सिर्फ नीचे वाले पार्ट को उसने एक साइड से लाइट प्रोवाइड करवाई और फिर उसने रिजल्ट देखा कि नीचे वाला पार्ट है वो लाइट की ओर मूव नहीं करता।
इससे उसने एक बात बताई कि जो उसका ऊपर वाला पार्ट है, जो कॉलियोपिटाइल है, उसके अंदर ऐसे केमिकल बनते हैं जो प्लांट को लाइट की ओर मूव करने के लिए इंड्यूस करते हैं, जो प्लांट को लाइट की ओर गति करने के लिए प्रेरित करते हैं। उसने अपना ये एक्सपेरिमेंट यहीं पर ही ख़त्म कर दिया। उसके आगे साइंटिस्ट आता है पीटर बॉयसन एंड जेनसन। इसने भी एक्सपेरिमेंट करने के लिए कैनरी ग्रास के प्लांट का ही यूज़ किया। इसने चार्ल्स डार्विन ने जहाँ पर अपना एक्सपेरिमेंट ख़त्म किया था, उससे आगे इसने अपना एक्सपेरिमेंट स्टार्ट किया। डार्विन ने लास्ट में क्या बताया था कि यदि अपने टिप वाले पार्ट को काट कर अलग कर दें तो जो प्लांट की लाइट की ओर मूव करने की जो एबिलिटी है वो क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। तो इसने क्या किया, जो प्लांट का नीचे वाला पार्ट था, नीचे वाले पार्ट को और ऊपर वाले पार्ट को इसने जोड़ दिया और फिर उसे एक साइड से लाइट प्रोवाइड की। तो फिर इसने क्या देखा कि जो प्लांट है वो लाइट की ओर क्या कर जाता है, मूव कर जाता है। ठीक है, ये इसका था फर्स्ट एक्सपेरिमेंट। इसने अपने सेकंड एक्सपेरिमेंट में क्या किया कि कैनरी ग्रास का प्लांट लिया और उसे अपने जिस ओर से लाइट दे रहे थे उसकी अपोजिट साइड उसने क्या किया, टिप के नीचे वाले पार्ट, इतना वाला पोर्शन कौन सा था, उसका टिप का था, टिप के नीचे वाले पार्ट में उसने क्या लगाया, कट लगा दिया। और कट लगा के उस पार्ट पर उसने माइका, जिसे अपने अबरक भी कहते हैं, उसको यहाँ पर फिक्स कर दिया। तो फिर उसने क्या देखा कि जब इसकी अपोजिट साइड पर माइका या अपने अबरक लगा देते हैं, फिर एक साइड से अपने लाइट प्रोवाइड करवाते हैं, तो जो कैनरी ग्रास की लाइट की ओर मुड़ने की जो एबिलिटी है वो क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। मतलब वो लाइट की ओर मूव नहीं करता। ये इसका सेकंड एक्सपेरिमेंट था। और इसका थर्ड एक्सपेरिमेंट था कि उसने कैनरी ग्रास का प्लांट लिया, जिस ओर से उसे अपने लाइट दे रहे थे उसी साइड उसने कट लगाया और वहाँ पर माइका या अबरक को फिक्स कर दिया। और फिर उसने देखा कि जो प्लांट है वो लाइट की ओर मूव कर जाता है। तो उसने देखा कि ऐसा क्यों हो रहा है कि दोनों ही एक्सपेरिमेंट के अंदर जो टिप है वो नीचे वाले पार्ट के साथ जुड़ी हुई है, लेकिन एक एक्सपेरिमेंट में तो वो लाइट की ओर मूव कर रही है और एक एक्सपेरिमेंट में वो लाइट की ओर मूव नहीं कर रही। तो उसने एक कंक्लूजन निकाला कि जो केमिकल है वो तो टिप पर बन ही रहा है, दोनों ही एक्सपेरिमेंट में जो केमिकल है वो तो टिप पर बन ही रहा है, लेकिन जो उसका सेकंड एक्सपेरिमेंट था जिसके अंदर उसने माइका के टुकड़े को लाइट की अपोजिट साइड पर फिक्स किया था, उस एक्सपेरिमेंट में जो ऊपर की ओर केमिकल बना था वो नीचे की ओर ट्रांसपोर्ट नहीं होता, क्योंकि बीच में बैरियर का काम कौन करता है? माइका। ये माइका जो ऊपर केमिकल बनता है उस केमिकल को नीचे की ओर नहीं आने देता, जिसके कारण प्लांट है वो मूव नहीं कर पाता। तीसरे एक्सपेरिमेंट में, जो कि उसका लास्ट एक्सपेरिमेंट था, उसके अंदर उसने माइका कहाँ लगाया था? लाइट वाली साइड में। इस ओर से लाइट आ रही है और इसी साइड पर उसने किसको फिक्स किया था? माइका को। और इसमें रिजल्ट भी क्या आया था कि जो प्लांट की टिप है वो लाइट की ओर क्या कर गई थी? मूव कर गई थी। मतलब जो ऊपर केमिकल बना था वो अंधेरे वाली साइड से नीचे की ओर क्या कर जाता है? मूव कर जाता है, जिसके कारण प्लांट लाइट की ओर मूवमेंट करता है। तो इस बात से अपने को क्या पता चलता है कि जो ऑक्सीजन बनता तो टिप पर ही है। डार्विन ने क्या बताया था कि ऑक्सीजन कहाँ पर बनता है? टिप पर बनता है। लेकिन जो बॉयसन है, जो पीटर बॉयसन और जेनसन है, इसके एक्सपेरिमेंट से अपने को क्या पता चलता है कि जो ऑक्सीजन का फॉर्मेशन है वो किस ओर होता है? अंधेरे वाली साइड की ओर होता है। मतलब जब उसका सेकंड एक्सपेरिमेंट था उसने अंधेरे वाली साइड पर, इस साइड से तो लाइट आ रही थी और ये साइड कौन सी है? अंधेरे वाली साइड। जब उसने अंधेरे वाली साइड पर माइका या अबरक लगाया था तो ऑक्सीजन अंधेरे वाली साइड में ही बनता है और अंधेरे वाली साइड में ही क्या लगा है? माइका लगा है, तो जिसके कारण ऑक्सीजन नीचे की ओर ट्रांसपोर्ट नहीं हुआ और प्लांट की जो टिप है वो लाइट की ओर मूव नहीं हुई। और थर्ड एक्सपेरिमेंट में जो माइका उसने कहाँ लगाया था? लाइट वाले एरिया के अंदर। लेकिन अभी आपको बताया है कि जो ऑक्सीजन किस ओर बनता है? अंधेरे वाली साइड की ओर, और, और माइका किस ओर लगा है? लाइट वाली साइड में। और अंधेरे वाली साइड के अंदर जब ऑक्सीजन का फॉर्मेशन हुआ तो वो ईजिली नीचे की ओर मूव कर गया, जिसके कारण जो प्लांट की टिप है वो लाइट की ओर क्या कर गई? मूव कर गई। ऑक्सीजन की डिस्कवरी में थर्ड साइंटिस्ट आता है FW went. अभी तक आपने दो साइंटिस्ट पढ़े हैं। पहला आपने पढ़ा था डार्विन। डार्विन ने क्या बताया था कि जो केमिकल है वो कहाँ पर बन रहा है? टिप, और इसी केमिकल के कारण प्लांट लाइट की ओर मूव करता है। दूसरा साइंटिस्ट आपने पढ़ा था बॉयसन। बॉयसन ने क्या बताया था कि जो केमिकल है वो टिप पर भी किस ओर बनता है? अंधेरे वाली साइड। कि बनता तो टिप पर ही है लेकिन किस ओर बनता है? अंधेरे वाली साइड। मतलब ये यदि प्लांट है, इसे अपने इस साइड से लाइट दे रहे हैं तो जो केमिकल है वो किस साइड बनेगा? बैक साइड। ठीक है। लेकिन अभी तक इस केमिकल को आइसोलेट नहीं किया गया था, सिर्फ माना ही गया था कि कोई ना कोई केमिकल है उस टिप पर, और उस केमिकल को आइसोलेट करने का काम किसने किया था? FW went ने। इसीलिए इस एक्सपेरिमेंट के अंदर या ऑक्सीजन की डिस्कवरी में जो FW went है सबसे इम्पोर्टेंट साइंटिस्ट माना जाता है। चाहे आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि ऑक्सीजन की डिस्कवरी किसने की, तो आपका आंसर क्या होगा? FW went. चाहे क्वेश्चन पूछा जाए कि ऑक्सिन टर्म किसने प्रोवाइड की, तो आपका आंसर क्या होगा? FW went. Went ने जो अपना एक्सपेरिमेंट किया था वो किया था अवेना सटाइवा पर। जो पहले आपने दोनों साइंटिस्ट पढ़े हैं, डार्विन और बोएसन, इन दोनों साइंटिस्टों ने अपना जो एक्सपेरिमेंट है वो किस पर किया था? कैनरी ग्रास पर। और FW went किस पर एक्सपेरिमेंट कर रहा है? अवेना सटाइवा, जिसे अपने ओट्स या जई भी कहते हैं। इसने जो अपना एक्सपेरिमेंट किया था वो अवेना कर्वेचर नाम से भी फेमस है। तो इस प्रकार भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अवेना कर्वेचर टेस्ट को एक्सप्लेन करो। तो इसने ऑक्सिन को आइसोलेट करने के लिए क्या किया, अवेना सटाइवा के प्लांट लिए और एक अगार लिया। अगार जिसे आपने अगार अगार के नाम से भी पढ़ा होगा, ये है आपका अगार। अगार होता क्या है? अगार एक पॉलीसैकेराइड होता है, ठीक है। फिर उसने क्या किया, जो अवेना सटाइवा का प्लांट था उसकी टिप को उसने काट कर अलग कर दिया। मतलब ये प्लांट था, इसकी उसने टिप अलग कर दी और जो नीचे वाला पार्ट था नीचे वाले पार्ट को उसने अलग कर दिया। ये वाला जो प्लांट था इसके नीचे वाले पार्ट को उसने अलग कर दिया और जो उसकी टिप थी उसको उसने क्या कर दिया, अलग कर दिया। इन दोनों टिप को अलग करके उसने अगार अगार पर रख दिया। मान लो एक टिप उसने इस जगह पर रख दी और दूसरी टिप उसने यहाँ पर रख दी। इस अगार अगार के अंदर उसने वो सभी केमिकल डाल दिए जो प्लांट की ग्रोथ के लिए इसेंशियल होते हैं। मान लो यहाँ पर उसने एक्स वाई जेड ये केमिकल डाल दिए जो प्लांट की ग्रोथ के लिए क्या होते हैं, ज़रूरी होते हैं, और ये केमिकल इस टिप की ग्रोथ करवाते रहेंगे। कुछ टाइम बाद उसने क्या किया, इन टिप को अगार अगार से अलग कर लिया, ठीक है। ये टिप अपनी अलग होगी और अगार अगार अलग हो गया। एक टिप यहाँ पर थी और दूसरी टिप कहाँ पर थी, यहाँ पर थी। ये दूसरा पॉइंट हो गया। और फिर उसने तीसरे पॉइंट में क्या किया कि जहाँ पर वो टिप पड़ी थी, जिस अगार के टुकड़े पर वो टिप पड़ी थी, उस अगार के टुकड़े को उसने टुकड़ों में काट लिया। मतलब एक अगार का टुकड़ा ये हो गया और दूसरा अगार का टुकड़ा भी हो गया। फिर उसने क्या किया, इन अगार के टुकड़ों को, इन अगार के टुकड़ों को उठाकर उसने जो अवेना सटाइवा का नीचे वाला पार्ट था उस नीचे वाले पार्ट के ऊपर एडजस्ट कर दिया।
उसके ऊपर एडजस्ट करने के बाद जब अवेना सटाइवा को वो एक साइड से लाइट प्रोवाइड करता है तो प्लांट उसी प्रकार लाइट वाली साइड की ओर क्या कर जाता है, मूव कर जाता है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पर जो प्लांट का टिप है वो उसके ऊपर नहीं है, उसके ऊपर क्या है, अगार अगार का टुकड़ा। जब अगार अगार का टुकड़ा उसकी टिप के ऊपर रखता है और एक साइड से लाइट प्रोवाइड करता है तो जो अवेना सटाइवा का प्लांट है वो लाइट की ओर मूव कर जाता है। तो ये एक्सपेरिमेंट उसने क्यों किया? ऑक्सिन को आइसोलेट करने के लिए। अभी आपने पीछे पढ़ा था कि जो ऑक्सिन है वो ऑक्सिन प्लांट के टिप पर बनता है और ऊपर से वो नीचे की ओर क्या करता है, मूवमेंट करता है। जब उसने इस टिप को अलग किया और अगार पर, अगार अगार पर रखा तो इस टिप के अंदर जो केमिकल थे, इस टिप के अंदर जो केमिकल थे वो मूवमेंट करके कहाँ पर आ गए, इस अगार अगार में आ गए। इन अगार अगार के टुकड़ों को उसने काट कर अलग कर लिया जहाँ पर वो टिप पड़ी थी, ठीक है। और चेक करने के लिए और प्रूफ करने के लिए कि वो केमिकल अगार अगार में आ चुका है, उस अगार के पार्ट को अवेना सटाइवा के ऊपर रखता है और जो प्लांट है वो लाइट की ओर मूव कर जाता है। मतलब जो उसका एक्सपेरिमेंट था वो सही साबित हुआ। तो फिर उसने क्या किया, जो दूसरा अगार अगार का टुकड़ा था जिसके अंदर उसे पता था कि उसके अंदर कौन-कौन से उसने केमिकल डाले हैं, जो आपको पहले बताए थे, फॉर एग्जांपल कि उसने एक्स वाई जेड केमिकल डाले थे। जब इस टिप पर जो केमिकल था वो मूव करके कहाँ पर आ गया था, इस अगार अगार के टुकड़े में। अब जब उसने इसको चेक किया कि इसके अंदर अब कौन-कौन से केमिकल हैं, तो एक्स वाई जेड केमिकल के अलावा यहाँ पर एक और केमिकल था, कौन सा, ऑक्सिन। इस ऑक्सिन को उसने आइडेंटिफाई करके उसे अलग कर लिया और इस प्रकार ऑक्सिन की डिस्कवरी हुई, जिसे अपने अवेना कर्वेचर टेस्ट के नाम से भी जानते हैं। इसीलिए चाहे ऑक्सिन की डिस्कवरी डार्विन से स्टार्ट हुई थी और बॉयसन जेनसन भी इसके अंदर आते हैं, लेकिन ऑक्सिन को आइसोलेट किसने किया था, FW went ने। इसीलिए क्वेश्चन में यदि पूछा जाए कि ऑक्सिन की डिस्कवरी किसने की थी तो आपका आंसर क्या होगा, FW went. और यदि क्वेश्चन पूछा जाए कि ऑक्सिन टर्म किसने प्रोवाइड की थी तो आपका आंसर क्या होगा, FW went.